हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे Hysteroscopy के बारे में। बहुत कॉमन सा वर्ड है, कई बार प्रिस्क्राइब किया जाता है, लोगों को बोला जाता है कि आपकी Hysteroscopy होगी या Hysteroscopy के द्वारा आपका इलाज होगा। तो ऐसी परिस्थिति में दिमाग में सवाल आता है कि आखिर Hysteroscopy क्या होती है, कैसे होती है, कब करवानी होती है, किससे करवानी होती है। तो बहुत सारे सवाल हैं, तो बहुत सारे सवालों के बहुत सारे जवाब लेकर मैं dr Sushila Saini, gynecologist and obstetrician, आज आपके साथ उपस्थित हूँ। और आज हम बात करने जा रहे हैं Hysteroscopy के बारे में। तो सबसे पहले जानेंगे कि आखिर Hysteroscopy होती क्या है। Hysteroscopy एक प्रकार की दूरबीन की जांच है जो बच्चेदानी की रास्ते से की जाती है। यानी कि यदि आप इस मॉडल में अगर आप देखेंगे, ये बच्चेदानी है और इस बच्चेदानी ये वजाइना है, तो वजाइना के रास्ते से जब सर्विक्स से होकर दूरबीन अंदर डाला जाता है और जब अंदर का पूरा एरिया देखा जाता है तो उसको हम लोग Hysteroscopy कहते हैं। हिस्टेरोस्कोपिक, हिस्ट्रस एक फॉरेन वर्ड है जिसका मीनिंग होता है यूट्रस। तो जब यूट्रस की अंदर से जांच होती है तो उसको Hysteroscopy बोला जाता है। और Hysteroscopy के द्वारा हम लोग ये पता कर सकते हैं कि अंदर का एंडोमेट्रियम का लेयर कैसा है, उसमें कोई मांस बढ़ा हुआ है क्या, यानी कि कोई पॉलिप है, कोई पर्दा है, या अंदर से एंडोमेट्रियम चिपकी हुई है, या और कोई प्रकार का कोई कैंसर या और कोई बीमारी तो नहीं है। तो ये सारी चीज़ें डायरेक्टली हमें पता चल जाती है Hysteroscopy के द्वारा। जनरली यदि हम सोनोग्राफी करते हैं या एमआरआई करते हैं तो that is all are imaging techniques. Imaging मतलब हम लोग इमेजिनेशन कर रहे हैं, वो डायरेक्ट देखने की टेक्निक नहीं है। बट यदि हमें किसी चीज़ में यानी कि सोनोग्राफी में या एमआरआई में कोई प्रॉब्लम नज़र आती है तो उसको कंफर्म करने के लिए हिस्टेरोस्कोप यानी कि दूरबीन अंदर डालकर अंदर से पूरा आंखों की तरह देख लिया जाता है, डायरेक्ट देखना जैसे होता है दूरबीन से देखना, तो ये कंफर्म डायग्नोसिस होता है कि अंदर ये प्रॉब्लम है। और आजकल Hysteroscopy की जो अपन ने डायग्नोसिस बनाया है उसी टाइम उसमें कैंची डालकर या ग्रास्पर डालकर या औजार डालकर उस बीमारी को दूर भी किया जा सकता है। यानी कि यदि पॉलिप है, एडिजन्स है या सेप्टम है तो उसको उसी वक्त सेम टाइम पे Hysteroscopy के द्वारा ही ऑपरेट भी किया जाता है, यानी कि इसको ठीक भी कर दिया जाता है। तो एक डायग्नोस्टिक प्रोसीजर भी है, साथ ही साथ एक ऑपरेटिव प्रोसीजर भी है, यानी कि आपने देखा और उसका इलाज कर दिया। तो ये बहुत अच्छा प्रोसीजर है कि साथ के साथ दोनों काम हो गए। आज आप एमआरआई करवाते हैं, उसमें काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन उसके साथ में सिर्फ उसमें अपने को जांच का पता चलता है कि क्या है अंदर, वो भी कंफर्म नहीं होता। उसके बाद हमें कंफर्म करने के लिए Hysteroscopy करनी होती है और इलाज करवाने के लिए भी Hysteroscopy करनी पड़ती है। अब सवाल ये आता है कि Hysteroscopy कब करनी होती है और किसे करवानी होती है। तो यदि आपको जैसे पीरियड्स ज़्यादा आ रहे हैं, या आपको पेट में दर्द रहता है, या आपको बच्चेदानी के अंदर और कोई प्रॉब्लम चल रही है, तो आपने जैसे डॉक्टर से संपर्क किया, आपकी सोनोग्राफी हुई और सोनोग्राफी में पता चलता है कि अंदर का लेयर का थिकनेस ज़्यादा आ रहा है, अंदर आपको लगता है कि कोई पर्दा है, कोई गांठ है, या अंदर से लेयर डैमेज हो चुकी है या चिपकी हुई है, और कोई अपने को लगता है कि बच्चेदानी में कोई मालफॉर्मेशन या डिफेक्ट है, यानी कई बार दो बच्चेदानी हो सकती है या बच्चेदानी छोटी हो सकती है या बच्चेदानी एक ही साइड बनी होती है, एक साइड की बनी नहीं होती है। तो ऐसे बहुत सारे आ, डिफरेंट टाइप्स होते हैं यूट्रस के, जो कि हमें एमआरआई से पता चलते हैं और कई सारी चीज़ें हमें सोनोग्राफी से पता चलती है। तो जब सोनोग्राफी में हमें किसी प्रकार की कोई एबनॉर्मलिटी यानी कि कोई बीमारी नज़र आती है तो हम उस पेशेंट को हिस्टेरोस्कोपी एडवाइस करते हैं कि आपकी हिस्टेरोस्कोपी होगी। और हिस्टेरोस्कोपी में जैसा कि मैंने पहले बताया, उसमें जांच और इलाज साथ के साथ हो जाता है। यानी कि यदि हमें लग रहा है कि पर्दा है तो हम उसकी हिस्टेरोस्कोपी करेंगे, कंफर्म करेंगे कि पर्दा है, और अगर पर्दा है तो उसको सीजर डालकर उसको कट कर दिया जाता है, तो दो बच्चेदानी के सिंगल बच्चेदानी हो जाती है, यानी पर्दा बीच में से हट जाएगा। ऐसे ही जैसे यदि पॉलिप है, यानी कि अंदर मांस बढ़ा हुआ है, तो पॉलिप को भी सीजर डाल के कट किया जा सकता है। अब बच्चेदानी के अंदर फाइब्रॉइड है जो कि कैविटी के अंदर है, यानी कि अंदर की, यानी कि कैविटी में अंदर की तरफ आ रहा है, तो उसको भी रिसेक्टोस्कोप डालकर, यानी कि हिस्टेरोस्कोपी की एक टेक्निक और होती है जिसको रिसेक्टोस्कोपी बोला जाता है, तो रिसेक्टोस्कोप से उसको शेव ऑफ करके, यानी थोड़ा थोड़ा काट काट कर उस गांठ को पूरी तरीके से बाहर निकाल दिया जाता है। और कई बार बच्चा लगने में दिक्कत आ रही होती है तो बच्चेदानी का मुंह बंद होता है या नलियाँ बंद होती हैं, तो उसमें तार डालकर जो खोला जाता है वो भी हिस्टेरोस्कोपी से ही होता है। तो वो जांच और इलाज दोनों हिस्टेरोस्कोपी से संभव है। इसके अलावा यदि कई बार बच्चेदानी की लेयर्स आपस में चिपक जाती हैं, जैसे डीएनसी की वजह से या किसी और कारण की वजह से, तो भी उसको सीजर डालकर उन दोनों लेयर्स को सेपरेट कर दिया जाता है और उसमें वापस से एंडोमेट्रियम ग्रो करती है और उसके बाद उसमें बच्चा लग पाता है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें हिस्टेरोस्कोपी फ़ायदेमंद है और हमें करवानी चाहिए, क्योंकि इसमें पेट में से कुछ नहीं किया जाता, सिर्फ नीचे के रास्ते से जाते हैं, नीचे के रास्ते से इलाज हो जाता है, बहुत आसानी से हो जाती है, हल्की सी बेहोशी के अंदर की जाती है, पेट पर किसी प्रकार का चीरा नहीं लगता है, नीचे से करने के कारण जल्दी छुट्टी हो जाती है, कोई दर्द वगैरह नहीं होता, कोई परहेज़ नहीं होता है और एक नॉर्मल चार से छः घंटे के अंदर आप हॉस्पिटल से घर जा सकते हैं। अब सवाल उठता है कि ये कब करवानी चाहिए, यानी कि पीरियड के कौन से समय पर करवानी चाहिए। जनरली जितने भी ऑपरेशन किए जाते हैं जो हिस्टेरोस्कोपी से संबंधित हैं वो महीना आने के तुरंत बाद किए जाते हैं, यानी कि जैसे ही आपका महीना बंद होता है उसके बाद आप पाँचवें दिन, छठे दिन, सातवें दिन, आठवें दिन कभी भी आप करवा सकते हैं, लेकिन जनरली प्रेफर ये किया जाता है कि सातवें आठवें दिन के आसपास आप करवा लीजिए, यानी कि बहुत लेट आगे नहीं करवाना होता है, यानी कि दसवें दिन, ग्यारहवें दिन, क्योंकि धीरे धीरे अंदर का जो लेयर होता है एंडोमेट्रियम का लेयर, वो बढ़ने लगता है और वो मोटा होने लगता है। ऐसी परिस्थिति में छोटे गांठ या छोटे पॉलिप पंद्रहवें दिन के आसपास दिखना बंद हो जाते हैं, क्योंकि वो जो अंदर का लेयर का थिकनेस बढ़ गया है उसमें दब जाते हैं या गुम जाते हैं या उसके अंदर लेयर में उसकी विजिबिलिटी इतनी अच्छी नहीं आ पाती है। तो जैसे ही महीना आता है तो अंदर का जो एंडोमेट्रियम है वो पूरा का पूरा शेड ऑफ हो जाता है और जो भी इसमें बीमारी होती है वो अच्छे से निकल कर सामने आ जाती है, तो अच्छे से दिख पाती है। इसीलिए हमेशा ये प्रेफर किया जाता है कि सातवें आठवें दिन आप हिस्टेरोस्कोपी करवाइए। और दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट फ़ायदा ये होता है कि इससे ये कंफर्म होता है कि आपकी प्रेगनेंसी नहीं है, क्योंकि यदि आप महीने के लेटर हाफ में कराते हैं, यानी कि दस बारहवें पंद्रहवें दिन के बाद आप कराते हैं, तो there is always a chance कि आपको प्रेगनेंसी हो और वो डिस्टर्ब हो जाए। इसलिए कभी भी बाद के महीने के बाद वाले हिस्से में कभी भी हिस्टेरोस्कोपी नहीं की जाती, हमेशा फर्स्ट हाफ में की जाती है, यानी कि दसवें दिन से पहले पहले हिस्टेरोस्कोपी करवाई जाती है। यदि आपको हिस्टेरोस्कोपी एडवाइस की गई है तो आप अपने डॉक्टर के निर्देशानुसार या डायरेक्शंस के अकॉर्डिंगली आप हॉस्पिटल पहुंच सकते हैं। जनरली इसमें चार से छः घंटे की फास्टिंग चाहिए होती है, क्योंकि हल्की सी बेहोशी दी जाती है, तो खाली पेट हमेशा प्रेफर किया जाता है। बेसिक जांचें आपकी जो इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, जो कि बेहोशी के जांचें जिन्हें बोला जाता है या पीएससी इन्वेस्टिगेशंस बोला जाता है, पीएससी चेकअप करवाया जाता है। यदि आपकी फिटनेस आती है तो आपकी सर्जरी या जांच पॉसिबल है। कई बार ये बिना बेहोशी के भी की जाती है, जिसे कि ऑफिस हिस्टेरोस्कोपी बोला जाता है। और यदि उसमें कोई बीमारी है तो जनरली हल्की सी बेहोशी दे दी जाती है ताकि आपका कंफर्ट लेवल बना रहे। पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में जनरली इसमें किसी प्रकार का दर्द नहीं होता है, थोड़ा बहुत पेन होता है तो उसको हल्के फुल्के पेन किलर से ठीक किया जाता है। और चार से छः घंटे के बाद आप अस्पताल से घर जा सकते हैं और घर जाने के बाद आप एक नाइट रेस्ट करके दूसरे दिन मॉर्निंग से अपना नॉर्मल रूटीन रिज्यूम कर सकते हैं। इसमें एज सच किसी प्रकार का कोई परहेज़ नहीं होता है और आपको खाने पीने का, उठने बैठने का या नहाने धोने का किसी प्रकार का कोई परहेज़ इसमें नहीं होता है, क्योंकि इसमें किसी प्रकार के सर्जिकल निशान नहीं होते हैं। ये वजाइना से किया जाता है तो ऊपरी तौर पर कोई निशान नहीं होता, तो आप आराम से अपना डेली रूटीन परफॉर्म कर सकती हैं। आपको इससे रिलेटेड और कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। और जैसा कि हमारा हॉस्पिटल दूरबीन हॉस्पिटल है, तो हमारे यहाँ सभी प्रकार की दूरबीन की जांचें और ऑपरेशन रेगुलरली किए जाते हैं। तो यदि आपको इसी प्रकार की किसी सेवा की ज़रूरत है तो definitely we are always there. आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।